तो गाइस आज हम लोग बनाने वाले हैं minecraft pe 1.21 का सबसे बेस्ट blaze farm, क्योंकि वो कहते हैं ना अपने ही अपनों के दुश्मन होते हैं। ओके गाइस, तो काफी टाइम बाद हम लोग यहाँ पर अपने हार्डकोर वर्ल्ड में आ चुके हैं। और देखो भाई अभी वीडियोस वगैरह लेट इसलिए हो रही है क्योंकि अभी है त्योहारों का मौसम, ठीक है। तो अभी यूट्यूब पे नहीं इंस्टाग्राम पे एक्टिव होने का टाइम आ चुका है, ताकि भाई एक दो लड़कियां भाई मेरी भी फैन गर्ल्स बन जाए।
ए रहा नहीं जाता।
एंड हाँ, अगर आप लोग को भी मेरे फोटोज वगैरह देखने हैं तो आप लोग मेरे इंस्टाग्राम में आ सकते हो, लेकिन बिना फॉलो किए कोई नहीं देखेगा, वरना भाई उसको श्राप लग जाएगा, मैं बता दे रहा हूँ।
चल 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 चल।
और मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो फटाफट से जाके फॉलो करो और मेरे फोटोज देखो।
ओके।
और गाइस blaze farm बनाने के काफी सारे उद्देश्य हैं, लाइक ब्लेज रॉड से हम लोग खाना कुक कर सकते हैं, उसके बाद हम लोग और स्मेल्ट कर सकते हैं, then हम लोग पोशन बना सकते हैं।
भैया ब्लेज रोड से हम लोग पड़ोसियों को नहीं जला सकते।
अरे नहीं रे, उसके लिए तो तरक्की ही काफी है। भाई देख रहे हो पीछे इतना बड़ा फूड फार्म है जो कि मैंने पिछली वीडियो में बनाया था, लेकिन मेरे पास अभी यहाँ पे एक भी टुकड़ा फूड नहीं है। मतलब भाई everything is temporary but my friend is pregnant.
अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी।
I mean guys मेरे पास फूड ना होना is permanent. भाई कुछ भी बोल देता हूँ मैं सही में। तो चलो भाई हम लोगों ने इतना बड़ा फूड फार्म बनाया, तो देखते हैं भाई इस फूड फार्म के फूड में भी टेस्ट है कि नहीं, क्योंकि भाई after all size doesn't matter, भाई फूड में टेस्ट होना चाहिए। तो चलो गाइस यहाँ से हम लोग आलू ले लेते हैं और यहाँ पर हम लोग को 43 आलू मिल चुके हैं और इतने में इजीली हमारी भूख मिट जाएगी, क्योंकि हम लोग इतने भी प्यासे नहीं है, I mean इतने भी भूखे नहीं है।
क्या बोला तूने?
भाई मैंने बताया ना मैं कुछ भी बोल देता हूँ, तो मेरी बातों पे गौर मत करा करो उतना। और गाइस जो अभी हम लोगों ने आलू लाए उसको भी हम लोग को पकाना पड़ेगा, और भाई पकाने के लिए भी अभी हम लोग भाई लकड़ियों पे निर्भर है। और आपको तो पता ही है भाई लड़कियां कभी भी पलट सकती है, भाई लड़कियों पे उतना निर्भर नहीं होना चाहिए।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो गाइस अभी के लिए मैंने अपने खाने को लकड़ियों से ही पकने रख दिया है, क्योंकि लड़कियां बहुत ही अच्छे से पकाती है। तो चलो भाई अभी के लिए 19 आलू काफी है, इतने में हमारा भूख मिट जाएगा अभी के लिए तो। और भाई ये देखो भाई पिछली वीडियो में हम लोग को 4-4 कुत्ते मिले थे, मतलब भाई 2 ही मिले थे, बट हम लोगों ने यहाँ पे 2 से 4 कर लिए।
अरे कहना क्या चाहते हो?
I mean हमने नहीं किया है, इन कुत्तों ने खुद ही किया है 2 से 4। मतलब हम लोग को यहाँ पे 2 कुत्ते मिले थे, इनको हम लोगों ने खाना खिलाया।
हाँ?
बट भाई मेरे को एक बात समझ नहीं आ रहा, ये चारों कुत्ते छितर बितर कैसे हो गए? लाइक भाई चारों ने चारों कोने पकड़ लिए। भाई झगड़ा हुआ क्या तुम लोग का कुछ? भाई इनका नाम बताओ भाई, इनका नेम क्या रखे भाई बताओ कोई। भाई तू तो भूल ही गया होगा है ना, तेरे को पुचकू जो मिल गई तू तो भूल ही गया होगा मेरे को, है ना?
अबे तू है कौन तू?
सही है भाई, भूलेगा ही ना, लड़की मिलने के बाद सभी भूल जाते हैं भाई। गुंडा मॉर्निंग गाइस। और देखो भाई सुबह सुबह ही ये लोग चालू हो गए भाई, इनको कोई भी लाज शर्म है ही नहीं भाई, थोड़ी लाज शर्म कर लो भाई। यहाँ पे मैं खड़ा हूँ और भाई तुम लोग क्या कर रहे हो? ये लोग भाई तुम लोग के सामने ऐसा कर रहे हैं भाई, तुम लोग कुछ बोल नहीं सकते हैं?
वाह क्या सीन है।
छोड़ो भाई इनका ये सब तो चलता रहेगा। हम लोग फटाफट से blaze farm बनाने के लिए सारा सामान जमा करते हैं, जिसके लिए हम लोग को थोड़ा बहुत स्टोन और ढेर सारी ग्लासेस चाहिए होगी। तो चलिए फटाफट से स्टोन ही जमा कर लेते हैं, और इन चेस्टों में होना चाहिए थोड़ा बहुत शायद। एंड यस गाइज यहाँ पे थोड़ा बहुत स्टोन तो पड़ा हुआ है, तो पहले हम लोग इनको ही ले लेते हैं, बट इतने में भी नहीं होगा, इससे भी ज्यादा हम लोग को चाहिए।
I think इतने सारे स्टोन ब्रिक्स इनफ होंगे। यहाँ पे हमारे पास 1 2 3 4 5 और 5.5, मतलब 5.5 स्टैक यहाँ पे हम लोग को स्टोन ब्रिक्स मिल चुके हैं। और यहाँ पे अभी मैं शुगर केन फार्म में इसीलिए जा रहा हूँ क्योंकि भाई यहाँ पे आप लोग देख सकते हो भाई मेरे पास रॉकेट ही नहीं है। ओके तो यहाँ पे हम लोग को 15 शुगर केन मिल चुके हैं। एक सेकंड, यहाँ पे और भी आ रहा है भाई, जल्दी आया करो ना, उतना टाइम नहीं है मेरे पास। और भाई मैंने अभी अभी सारे चेस्ट चेक किया और मेरे को पता चला कि भाई मेरे एक भी चेस्ट में गन पाउडर नहीं है, लिटरली एक भी गन पाउडर नहीं है। मतलब अब हम लोग को अपने गन पाउडर फार्म में भी जाना पड़ेगा। और बाय the way आज हम लोग को यहाँ पे एक ट्राइडेंट भी चाहिए, तो अभी हम लोग को एक ट्राइडेंट वाले को भी मारना पड़ेगा। Let's go guys, यहाँ पे हम लोग को एक ट्राइडेंट वाला बंदा दिख भी चुका है, इसको मार के देखते हैं, क्या पता एक ही बार में मिल जाए। एंड let's go, इसने नहीं दिया, कॉपर दिया शायद। ये सीढ़ी चढ़ते चढ़ते जिसने भी इस वीडियो को लाइक कराना तो भगवान उसको तो एक गर्लफ्रेंड जरूर से मिलनी चाहिए। तो चलो गाइस अब इन चेस्टों को खोल के देखते हैं। ओके यहाँ पे 12 गन पाउडर पड़े हुए हैं और यहाँ पे भी 8 गन पाउडर पड़े हुए हैं, तो इससे ज्यादा तो हम लोग को नहीं चाहिए अभी। फटाफट से हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं इन सब का पेपर। एंड यहाँ पे हमारे 54 रॉकेट बन चुके हैं और अभी के लिए इतना इनफ है। ओके तो अभी हम लोग को चाहिए ढेर सारा ग्लास और यहाँ पे भाई काफी सारे सैंड है, तो अभी हम लोग को दूर जाने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा, हम लोग यहीं से ढेर सारा सैंड ले सकते हैं। तो चलो फिर लग जाता है अपने काम पे। एक सेकंड भाई, मेरी सवल पे एफिशिएंसी नहीं लगी हुई है क्या? अबे यार नहीं लगी हुई है भाई, मैं लगा के आऊँ क्या एफिशिएंसी? अबे नहीं यार छोड़ो भाई, एफिशिएंसी जब तक लगाने जाऊंगा ना उतने में मैं यहाँ पे सैंड ही जमा कर लूंगा। तो चलो गाइस यहाँ पे मैंने काफी सारा सैंड जमा कर लिया है। ऑब्वियसली भाई फार्म में हम लोग सैंड थोड़ी लगाएंगे, तो चलो फटाफट से इनको स्मेल्टिंग पे लगा देते हैं ताकि यहाँ पे ग्लास बनते रहे। तो चलो भाई अब हम लोग फटाफट से एक ट्राइडेंट लेके आते हैं, मतलब उतना तो आसान है नहीं बट ट्राई करते हैं भाई। बेडरॉक में जल्दी मिल जाता है ट्राइडेंट, तो क्या पता हमारा लक अच्छा चले और एक दो बारी में ही मिल जाए।
Meanwhile.
भाई यहाँ पे रात होने का वाली है बट हम लोग को एक भी यहाँ पे ट्राइडेंट वाला प्राणी नहीं मिल रहा है, ये बस नॉर्मल वाले मिल रहे हैं। यार ये ड्राउंड भी ना अपने बच्चों को कुछ भी पकड़ा देते हैं भाई, वो उसके लिए नहीं है भाई, उसको तूने क्यों दिया बता भाई, वो मेरे को दे दे, चल मेरे को दे दे, वो तेरे खेलने की चीज नहीं है, मेरे वो काम आएगी, चल दे दे। हाँ भाई मैं यहाँ पे इतने दिनों से माइनक्राफ्ट खेल रहा हूँ और मैं आज पहली बार देख रहा हूँ कि एक डॉल्फिन मेरे ऊपर हमला कर रही है। वैसे करेगी क्यों नहीं, इसके दोस्त को जो मार दिया। भाईचारा ऑन टॉप, जा उसी के पास। ओ फाइनली गाइस इतनी देर बाद ट्राइडेंट मिल चुका है। आ जाना तू मेरे पास, दूंगा इतना प्यार मैं, कितनी रात गुजारी है तेरे इंतजार में। ओके गाइस तो इस फार्म को बनाने के लिए हम लोग को जो भी सामान चाहिए होगा हम लोगों ने सारा सामान जमा कर लिया है, जो कि इन दोनों सल्कर चेस्ट में है। और बाकी यहाँ पे मैंने थोड़ा बहुत ग्लास और भी स्मेल्ट होने रख दिया है, अगर हम लोग को और भी ग्लास का जरूरत पड़ेगा तो। चलो एक बार मैं आप लोग को दिखा भी देता हूँ कि यहाँ पे मैंने क्या क्या सामान जमा किया है। तो इस वाले सल्कर चेस्ट में सारा मैकेनिकल सामान है, लाइक ट्राइडेंट किलर वगैरह बनाने का सामान है। और इस वाले सल्कर चेस्ट में हमारा ग्लास ब्लॉक और स्टोन ब्रिक्स।
The next day.
Good morning guys, तो यहाँ पे सुबह हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे दोनों सल्कर बॉक्स उठाते हैं और चलते हैं भाई नेदर में। और नेदर में जाके फटाफट से एक फोर्ट्रेस ढूंढते हैं। मतलब फोर्ट्रेस तो ढूंढा हुआ ही है, बस हम लोग को एक ब्लेज का स्पॉनर ढूंढना पड़ेगा। तो चलो गाइस, अब फटाफट से अपने पुराने वाले फोर्ट्रेस पे ही चलते हैं। और भाई अगर मैं सच्ची बताऊं तो मैं यहाँ पे रास्ता भूल चुका हूँ कि कहाँ से अपना फोर्ट्रेस जा रहा था। भाई मैं गधा हूँ यार, मैं क्या बोल रहा हूँ, फोर्ट्रेस कहीं जा रहा था। भाई फोर्ट्रेस के टांग थोड़े निकल गए हैं कि फोर्ट्रेस जा रहा था। I mean to say that कि फोर्ट्रेस था कहाँ पे वो भूल चुका हूँ।
A few moments later.
Let's go guys, तो फाइनली यहाँ पर हम लोग को अपना फोर्ट्रेस मिल चुका है। और भाई मैं फालतू में उतना ढूंढ रहा था, भाई सामने ही था। तो गाइस यहाँ पर हम लोग फोर्ट्रेस पे तो आ चुके हैं, लेकिन अब हम लोग को सबसे पहले यहाँ पे ब्लेज का स्पॉनर ढूंढना पड़ेगा। ओके गाइस, तो हम लोग को यहाँ पे स्पॉनर मिल चुका है। तो अब हम लोग यहाँ पे थोड़े बहुत टॉर्चेज लगा देते हैं ताकि यहाँ पे उतने ब्लेज स्पॉन ना हो जाए। भाई बोलते ही यहाँ पे एक ब्लेज स्पॉन भी हो चुका है। भाई मत आ भाई, प्लीज मत आ भाई। तो फाइनली गाइस अब हम लोग यहाँ पे अपना फार्म बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। अब भाई मैं दिन भर ब्लेजर्स को मरते हुए देखूंगा।
खाओ माँ कसम।
तो गाइस सबसे पहले हम लोग को क्या करना है कि इस ब्लेज स्पॉनर के 5 ब्लॉक नीचे तक का हम लोग को खोदना है। तो ये एक ब्लॉक हो गया एंड ये 2 3 4 और 5। एंड then हम लोग यहाँ पे मिडिल में खड़ा हो जाना है और हम लोग को यहाँ पे एक प्लस बनाना है। लाइक यहाँ पे मैंने एक साइड में खोदा, तो अब हम लोग यहाँ पे भी एक साइड में ऐसे करके खोद देना है। एंड इस साइड में भी देखना भाई, गलती से स्पॉनर मत तोड़ देना। तो देखो यहाँ पे अपना प्लस बन चुका है और अभी हम लोग यहाँ पे मिडिल में खड़े हैं। तो अब हम लोग को यहाँ पे सभी साइड में भाई 4-4 ब्लॉक माइन करने हैं। लाइक 1 2 3 और 4, 1 2 3 4। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग को एक 11 बाई 11 का पूरा एरिया माइन करना है। तो चलो फटाफट से काम पे लग जाते हैं।
12 seconds later.
Okay guys, तो आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो कि मैंने इस पूरे एरिया को माइन कर लिया है और कुछ ऊबड़ खाबड़ थे तो उसको भी मैंने फिक्स कर दिया है। तो गाइस अब हम लोग को क्या करना है कि अब हम लोग को यहाँ पे बिल्डअप करते हुए स्पॉनर के ऊपर जाना है। Then guys spawner के ऊपर हम लोग को एक स्लैब लगा देना है और उसके साइड में हम लोग को एक ब्लॉक लगा देना है कुछ इस टाइप से। तो गाइस देखो हम लोग को क्या करना है कि यहाँ पे हम लोगों ने जो एक टेम्पररी ब्लॉक लगाया है इसके ऊपर हम लोग को 4 और टेम्पररी ब्लॉक लगाना है। लाइक टोटल में हम लोग को 5 टेम्पररी ब्लॉक लगाना है। उसके बाद हम लोग को क्या करना है कि जहाँ जहाँ तक हम लोगों ने ये टेम्पररी ब्लॉक लगाया हम लोग को ऊपर से भी उस पूरे एरिया को माइन कर देना है। ओके गाइस, तो मैंने स्पॉनर के ऊपर से भी 5 ब्लॉक माइन कर दिया। और अगर मैं आप लोग को इन शॉर्ट बताऊं तो हम लोग को स्पॉनर के ऊपर नीचे दाएं बाएं सभी साइड में 5 ब्लॉक करके माइन करना है। और ये भाई फिर से आ गया, निकल भाई यहाँ से, भाई परेशान करके रख दिया है। और भाई हम लोग को ये भाई टेम्परेरी ब्लॉक्स भी तोड़ देना है भाई, ये थोड़ी रखना है हम लोग को। अब तेरे को क्या हो गया भाई, है भाई तेरे को तो मैंने कुछ करा भी नहीं है ना, तेरी आंखों में देखा मैंने तेरी ऐसे तैसी। ओके, तो अब हम लोग को क्या करना है कि भाई पहले इसको मारना है पार्ट से हेडशॉट। तो गाइस अब हम लोग को क्या करना है कि इस स्पॉनर के हम लोग को करेक्ट नीचे वाला ब्लॉक तोड़ना है और यहाँ पर हम लोग को एक 4x4 का गड्ढा बना लेना है अभी के लिए। तो गाइस अब हम लोग को क्या करना है कि यहाँ पर हम लोग को एक स्टोन ब्रिक्स का आउटलाइन लगा देना है सबसे पहले नीचे, और नीचे हम लोग यहाँ पे ग्लास लगा देना है, या फिर आप लोग कुछ भी ब्लॉक्स लगा सकते हो, आपकी मर्जी है वो। भाई मैं एस्थेटिक के लिए यहाँ पे ग्लास लगा रहा हूँ, आप कुछ भी लगा सकते हो, मतलब आपके पास जो भी ब्लॉक्स है आप लोग यहाँ पे लगा सकते हो। मैं तो यहाँ पे है वही ग्लास लगा रहा हूँ। एंड अब हम लोग को क्या करना है कि हम लोग को पूरा एक ऐसा ही केज टाइप का बना देना है यहाँ पे, जैसे हम लोगों ने नीचे किया वही हम लोग को चारों तरफ पे कर देना है।
1 hour later.
Okay guys, तो मैंने इस स्पॉनर को पूरा ग्लासेस से कवर कर दिया, आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो इस ग्लास के केज को। अब हम लोग को क्या करना है कि जहाँ पे हम लोग का यहाँ पे किलिंग चेम्बर बनेगा ना, यहाँ पे हम लोग का 2 ब्लॉक ऑलरेडी है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे 1-2 और ब्लॉक डीप करने हैं। उसके बाद हम लोग को क्या करना है कि यहाँ पे हम लोग को बनाना है एक ट्राइडेंट किलर, जो कि आप लोग को बनाना आता ही होगा ऑब्वियसली। लेकिन ट्राइडेंट किलर बनाने से पहले मैं यहाँ पे एक रूम टाइप बना देता हूँ जहाँ से मैं एंट्री लूंगा बेसिकली। ओके गाइस, तो यहाँ पर अपना ट्राइडेंट किलर बन के रेडी है। और भाई आप लोग को बोल के मैं खुद ही थोड़ा सा बनाना भूल गया था इसको, तो मेरे को एक बार दोबारा से घर दौड़ना पड़ा था। खैर छोड़ गाइस, हम लोग इसको फिल कर देते हैं अब। बाय the way guys, अभी हम अपना ट्राइडेंट किलर अधूरा है, जब तक यहाँ पे ट्राइडेंट ना फेंका जाए। तो चलो फटाफट से यहाँ पे ट्राइडेंट फेंक देते हैं। एंड अब इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि काम कर रहा है कि नहीं। एंड let's go, ये बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। ओके गाइस, तो अब हम लोग यहाँ पे ब्लेजेस को मरते हुए भी देख सकेंगे, बट भाई ब्लेजेस मरेंगे तब ना जब उनका मरने का इंतजाम करेंगे हम लोग। भाई यहाँ पे मैं लावा लाना ही भूल गया हूँ, मतलब बेसिकली लावा से हम लोग वाटर जैसा फ्लो बनाएंगे, क्योंकि हम लोग नेदर में वाटर का यूज नहीं कर सकते हैं।
ये तो लेटेस्ट न्यूज है।
ओके, तो यहाँ पर हम लोग को 4 बकेट लावा भी मिल चुका है। तो चलो फटाफट से बाकी का काम कंप्लीट करते हैं अपने फार्म का। भाई ये कलुआ स्केलेटन मेरा वेट क्यों कर रहा है यहाँ पे? भाई निकल यहाँ से, चल निकल। अबे व्हाट भाई ये क्या है? व्हाट, अबे ये गायब का, अबे नहीं व्हाट
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना।
भाई जस्ट अभी गिरा यहाँ पे। भाई वाह गजब भाई, भाई चोर को देख रहे हो भाई, मैंने उसको मारा और इसने उठा के पहन लिया। अबे इन कलुओं का क्या बिगाड़ा है मैंने भाई, इतने सारे भाई मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हैं भाई, मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हैं भाई। बट मेरे को लग रहा है यहाँ पे भाई कोई तो गिराएगा यहाँ पे भी। इधर स्केलेटन हेड लो भाई गिरा दिया। तो गाइस अब हम लोग को यहाँ पे बीच में कुछ साइन बोर्ड लगाना है बहुत ही ध्यान से। तो एक हम लोग को नीचे लगाना है और एक इसके ठीक ऊपर लगाना है और एक इसके आगे लगाना है कुछ इस टाइप से। Then हम लोग को एक इसके साइड में जाते हुए कुछ इस टाइप से लगाना है और एक हम लोग को इसके साइड में लगा देना है एंड बस। और अब हम लोग यहाँ पे चारों कोनों में लावा प्लेस कर देना है, क्योंकि ओवरवर्ल्ड में जो वाटर काम करता है नेदर में वो लावा काम करता है, लाइक फ्लो बनाता है यहाँ पे।
ओके गाइस, तो यहाँ पर हमारा blaze farm completely ready है। अब यहाँ पे जैसे ही ब्लेज स्पॉन होगा वो लावा में तैरते हुए सीधे ट्राइडेंट किलर में जाके गिरेगा। एंड गाइस यहाँ पे मैंने अभी ध्यान दिया, लिटरली अभी ध्यान दिया भाई, इस फार्म को बनाते हुए ही हम लोग को 42 ब्लेज रॉड मिल चुके हैं। भाई जब फार्म को बनाते हुए ही इतने ब्लेज रॉड मिल जाए फिर भाई फार्म बनाने का मतलब ही क्या है। ओके गाइस, तो यहाँ पर हमारा फार्म एकदम कम्प्लीटली रेडी है। और भाई इसी के साथ मेरे को एक खुशखबरी भी मिल चुकी है, लाइक भाई यहाँ पर हमारे 20 के सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो गाइस इसी खुशी के मौके पे आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, क्या ये वीडियो मोस्ट लाइक्ड और मोस्ट कमेंटेड वीडियो बन सकता है मेरे चैनल का? बाकी भाई मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अब हम लोग को जल्द से जल्द 50 के सब्सक्राइबर भी करने हैं। और मेरे को इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर लेना और डिस्कॉर्ड भी ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो गाइस, मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और राम राम।